Hello friends, welcome to my YouTube channel Fact Guru. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले आपके bgyct 131 के PHYSICAL AND STRUCTURAL GEOLOGY के क्वेश्चन पेपर के बारे में। तो दोस्तों आइए बिना रुके बिना देरी के साथ वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आज का जो क्वेश्चन पेपर है वो दिसंबर 2021 का bgyct PHYSICAL AND STRUCTURAL GEOLOGY है। यहाँ पर इसके मैक्सिमम मार्क्स जो है वो 50 है और टाइम ड्यूरेशन यहाँ पर 2 आवर्स दिया गया है। यहाँ पर आपको बताया गया है सारे क्वेश्चंस कंपलसरी है, सभी के मार्क्स जो है यहाँ पर दिए गए हैं। इसके बाद यहाँ पर डायग्राम्स बनाना नेसेसरी है। तो यहाँ पर जो फर्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर टोटल 5 क्वेश्चंस के आंसर आपको यहाँ पर देने हैं। यहाँ पर टोटल जैसा कि आप देख रहे हैं ए से लगाकर जे तक आपको यहाँ पर दिए गए हैं। इनमें से किसी 5 का आपको डिफाइन करना है। जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, पर ए नंबर में दिया गया है डिफाइन जियोलॉजी, आपको जियोलॉजी डिफाइन करना है। सेकंड है आपका what do you understand by delta. इसके बाद थर्ड है आपका what is सीमा। इसके बाद डी नंबर पे जाते हैं what are isomonial lines. E है आपका what is a river terrace. F है आपका डिफाइन ओवरलैप। जी आपका what is a continental mountain. H आपका डिफाइन अनकन्फर्मिटी। आई आपका what is a geological map. J आपका what do you understand by sea floor spreading. ऐसे ही आपका सेकंड क्वेश्चन दिया गया है। सेकंड क्वेश्चन में आपको किन्हीं चार के आंसर देने हैं। आपको यहाँ पर टोटल 8 दिए गए हैं, 8 में से किसी 4 के आंसर देने हैं। फर्स्ट है आपका बिग बैंग थ्योरी, सेकंड आपका relationship of geology with earth science, और सी आपका ओरिजिन ऑफ एटमॉस्फेयर, डी आपका effects of climate on weathering, E है आपका importance of faults in geological studies, F आपका जियोलॉजिकल फील्ड वर्क, जी आपका प्रिंसिपल ऑफ क्लाइमोमीटर कंपास, और एच आपका डेक्कन वॉल्किज्म। तो यहाँ पर ये आपका सेकंड क्वेश्चन है। थर्ड क्वेश्चन आपका दिया गया है answer any one of the following. तो यहाँ पर आपको किन्हीं दो में से एक का आंसर देना है। Discuss erosional landforms developed due to geological work of glaciers, give an account of evolution of the Himalayas. इसके बाद फोर्थ नंबर में यहाँ पर आपको ए और बी में से कोई एक करना है। पहला है आपका discuss the relationship between the earthquake and volcanic belts. Second आपका कास्ट टोपोग्राफी। इसके बाद बी में आपको फर्स्ट दिया गया describe the criteria for recognition of faults in the fields. Second आपका explain the plate tectonic theory of mountain building. तो ये आपके क्वेश्चंस दिए गए हैं, इन क्वेश्चंस के आंसर आपको करने। आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जो आपके लास्ट ईयर का क्वेश्चन पेपर ये आपके एग्जाम में बहुत ज़्यादा काम आने वाला है, क्योंकि इससे आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिलने वाली है। क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स का कहना था कि हमें लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर नहीं मिल रहे, तो जैसा कि आप जानते हैं कोविड की वजह से आपके एग्ज़ाम नहीं हुए थे और आपके जो ये C B C S programme है ये 2019 के बाद आया था, जिसकी वजह से आपके उसके बाद एग्ज़ाम नहीं हुए थे। आपके एक या दो बार ये एग्ज़ाम करवाए गए हैं, इसलिए आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर नहीं मिलेंगे। तो आपके पास सिर्फ एक या दो क्वेश्चन पेपर यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो आपको इनको अच्छे से रिवाइज़ करके जाना है, जिससे आपको इसका पैटर्न समझ में आ जाए, साथ के साथ क्वेश्चन पेपर में कैसे क्वेश्चन आएंगे ये भी समझ में आ जाए, जिससे कि आप आराम से अच्छे से रिवाइज करके जा सके। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।